इसको कौन अधिकार दिया Prashant Kishore को कि ये बोले कि हम शराब बंटवाएंगे? दलित का कौन नेता है Prashant Kishore के साथ?
दलित की बात करते हैं, शोषित का बात करते हैं, अल्प अल्पसंख्यक की बात करते हैं।
कौन है दलित का नेता? मैं पूछना चाहता हूं, Prashant Kishore के साथ दलित का कौन बड़ा नेता है?
हाँ।
महात्मा है क्या जो इनको फंडिंग होती है? स्पष्ट बोलें, इसको हम लोग दलाली कहते हैं।
अच्छा, राजनीतिक सलाहकार थे वो, पैसा मिलता था बदले में उनको।
ये जो ये राजनीतिक राजनीतिक दलाल बोलिए, नॉट सलाहकार।
हम्म। वो बिहार को बदलने की बात कर रहे हैं, वो पलायन रोकने की बात कर रहे हैं, वो बिहार के युवाओं को रोजगार देने की बात कर रहे हैं।
अरे बिहार, ये प, ये तो महाझूठा है, ये महाझूठा है Prashant Kishore, ये महाझूठा है, ये पलायन रोकने का बात करता है।
हाँ। अच्छा। हाँ, कर ही रहे हैं।
ये सब विदेशी लोगों को बुलाया है बिहार में कि लोगों को बरगलाओ, लोगों को सोशल मीडिया पे गलत गलत दिखाओ और बिहार में झूठ फैलाओ।
हाँ, हाँ। हम्म। हम्म।
कितने पढ़े लिखे हैं Prashant Kishore? Prashant Kishore सिर्फ एक ग्रेजुएट है।
हाँ। हाँ, ग्रेजुएट है।
हाँ, तो ग्रेजुएट आदमी को हमारे बिहार में बारह हजार का नौकरियों नहीं मिलता है।
वो बहुत बड़े राजनीतिज्ञ हैं।
बिहार में ग्रेजुएट आदमी को तो बारह हजार का नौकरी नहीं मिलता, और ये Prashant Kishore जी सौ चूहा खाकर और बिल्ली चली हज को।
हाँ। अरे वो हाँ।
भाजपा वालों का तो क्या ही कहना, उनका छोड़िए ना, वो ना नौ में है ना छह में है। <laughs> nitish kumar जी आज साथ छोड़ दे तो खाता खोलना मुश्किल हो जाएगा। तो वो सब छोड़िए, ये सब अपना ये सब खेल खेल रहे हैं बिहार को लूटने का, चाहे वो कोई भी हो, चिराग पासवान जी हो, janswaraj वाला भी सोच रहा है कि पाँच सात सीट मिल जाए तो बिहार में लूटें, और ये जो पाँच सात सौ करोड़ रुपया खर्चा किए हैं वो सब वसूले पाँच सात हजार करोड़।
बिहार में मुख्यमंत्री बनने का नए नए चेहरा उभर कर आ रहे हैं, कह रहे हैं इस बार हमारी पार्टी बिहार में आएगी और हम झंडा गाड़ेंगे।
नहीं, ये लोग जो है, मैं तो स्पष्ट कहना चाहता हूं, आप किसी का भी नाम ले लीजिए, मुख्यमंत्री पद के लिए जिसका भी नाम लेंगे वो मेरे से कम पढ़ा लिखा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिसका भी आप युवा में नाम लेंगे उन सबसे ज्यादा युवा हूं मैं।
हम्म।
हाँ, मेरी कमी यह है कि मेरे पिता मंत्री नहीं थे, मेरे पिता कोई बड़े अधिकारी नहीं थे, मैं गांव गरीबी में पैदा हुआ।
अच्छा।
मैं स्पष्ट बात बताता हूं, मुझे बिहार पसंद, बिहार हमारी माँ है।
कितने पढ़े लिखे हैं आप?
मैं तो पीएचडी हूं माल न्यूट्रिशन में।
अच्छा।
अब ये बताइए, हम लोग जो बिहार में जन्मे, आज बिहार को लूटा जा रहा है, बिहार को छला जा रहा है, नए नए कलाकार आ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
ये कलाकार कौन है? जैसे आपके ये क्या नाम है इनका, janswaraj, Prashant Kishore जी, गांधी जी का झंडा लहराते हैं और कहते हैं कि सबसे पहले सरकार बनते ही शराबे बंटवा देंगे, हैं?
हाँ।
तो ये तो वही बात हुई ना कि ये जो सामंती विचारधारा क्या थी, सामंती विचारधारा थी, राजा का दरबार लगता था, दारू शराब बंटता था, मदिरा बंटता था।
हम्म।
आज वही सामंती विचारधारा को ये लोग दोबारा पुनर्स्थापित करने की बात कर रहे हैं।
आप सामंती कह रहे हैं, वो बिहार को बदलने की बात कर रहे हैं, वो पलायन रोकने की बात कर रहे हैं, वो बिहार के युवाओं को रोजगार देने की बात कर रहे हैं।
अरे बिहार, ये प, ये तो महाझूठा है, ये महाझूठा है Prashant Kishore, ये महाझूठा है, ये पलायन रोकने का बात करता है।
अच्छा। हाँ, कर ही रहे हैं।
ये सब विदेशी लोगों को बुलाया है बिहार में कि लोगों को बरगलाओ, लोगों को सोशल मीडिया पे गलत गलत दिखाओ और बिहार में झूठ फैलाओ।
हाँ, हाँ।
ये बिहार के मुख्यमंत्री जी के बारे में अनाप शनाप बकता है, बिहार के मुख्यमंत्री को कहता है कि शराब गलत कराए हम। अब मुख्यमंत्री जी अच्छा काम कराए एक आध, हम लोग तो प्रशंसा भी करते हैं कि शराबबंदी तो अच्छी चीज है।
बंद होने के बावजूद भी शराब मिल रहा है ना जी पूरे बिहार में।
नहीं तो यही तो बात है कि अगर ये बिक रहा है बंद होने के बाद तो सरकार की नाकामी भी है। जब कुछ अच्छा कर रहे हैं तो ठीक है, लेकिन ये इसको कौन अधिकार दिया Prashant Kishore को कि ये बोले कि हम शराब बंटवाएंगे?
कह रहे बीस करोड़ का महीने का नुकसान है बिहार का शराबबंदी से,
ये सब गुणा गणित, ये जो कांग्रेस बीजेपी से पैसा लिए हुए हैं, सब इसको गुना गणित आता है।
बीस हजार करोड़। हम्म।
लेकिन बिहार के लोग, बिहार के लोग बहुत समझदार हैं Prashant Kishore जी, मैं आपको बता देना चाहता हूं, ये आपका जो ये खेल खेल रहे हैं बिहार को फिर से गलत दिशा में भटकाने का, ये बिल्कुल नहीं चलने वाला।
पैसा की बात कर रहे हैं आप, बीजेपी से लिए हैं। हम्म।
इनके साथ जो जो लोग हैं, आप देख लीजिए किस जात के लोग हैं, सब बड़े बड़े हैं।
किस जात के लोग हैं?
दलित का कौन नेता है Prashant Kishore के साथ?
दलित की बात करते हैं, शोषित का बात करते हैं, अल्प अल्पसंख्यक की बात करते हैं।
कौन है दलित का नेता? मैं पूछना चाहता हूं, Prashant Kishore के साथ दलित का कौन बड़ा नेता है?
हाँ। हम्म। मुनाजिर हसन जी।
Prashant Kishore जी, आप अपना इतिहास मत भूलिएगा। आपके लोगों ने बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और पूरे छत्तीसगढ़, झारखंड के लोगों को कितने सालों तक अपना गुलाम बना के रखा।
हम्म।
जिस सामंती विचारधारा को आप मानते हैं और जानते हैं, मैं उसकी बात कह देना चाहता हूं, बिहार हमारी मातृभूमि है। बिहार में सेक्युलर का राज है, बिहार में दलित पिछड़े लोगों का राज है। बिहार अगर, बिहार को तो आप देखिए,
आप आप उनको जाति से जोड़ रहे हैं, वो कहते हैं हम जाति नहीं मानते हैं।
जाति नहीं मानते हैं तो जाति नहीं मानते तो उनके टॉप फाइव लीडर्स का नाम बताइए भाई।
हाँ। हम्म।
आज की डेट में उनके टॉप फाइव लीडर जो हैं कौन है?
हम्म। आनंद मिश्रा।
आनंद मिश्रा।
हम्म।
दूसरे कौन है? एक सिन्हा जी हैं, हैं?
सिन्हा जी हैं। हम्म।
तीसरे कौन है? एक ठाकुर साहब है। तो जाति नहीं मानोगे और पंचरत्न जो रखे हो वो सब बड़ा ही पोस्ट वाला, सब उन्हीं लोगों को रखोगे, तो ये तो ठीक बात नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैं Prashant Kishore जी को एक चुनौती देता हूं।
वो सभी हम्म।
आप कहते हैं ना कि बिहार में janswaraj लाएंगे, मैं कहता हूं janswaraj के ऊपर एक दिन हम लोग साथ बैठ के डिबेट करते हैं।
हम्म। हम्म।
एक दिन बिहार का मैं बेटा, मैं आपको कौन, वो बिहार की जनता डिसाइड कर लेगी।
अरे आप जीतिएगा उनके सामने, आप जीतिएगा उनके सामने।
कितने पढ़े लिखे हैं Prashant Kishore? Prashant Kishore सिर्फ एक ग्रेजुएट है।
हाँ। हाँ, ग्रेजुएट है
हाँ, तो ग्रेजुएट आदमी को हमारे बिहार में बारह हजार का नौकरियों नहीं मिलता है।
वो, बहुत बड़े राजनीतिज्ञ हैं।
बिहार में ग्रेजुएट आदमी को तो बारह हजार का नौकरी नहीं मिलता, और ये Prashant Kishore जी सौ चूहा खाकर और बिल्ली चली हज को है।
हाँ। अरे वो हाँ। अरे बड़े बड़े पार्टियों को स्थापित किए हैं। वो कह रहे हैं कि हमने कई राज्यों को सीएम को के सीएम को बनाया, पीएम तक को हमने बना दिया।
एक विधायक नहीं बन सकते ये, एक विधायक बिहार को जो छलने की बात करेगा, डेफिनेट है, एक नई सोच आनी चाहिए।
लेकिन आप सिर्फ और सिर्फ बिहार के हमारे दलितों और पिछड़ों के नेताओं को गाली देकर सोचेंगे कि बिहार में सरकार बना लेंगे, तो याद रखिएगा हम लोग अभी सामंती विचारधारा के समर्थन में नहीं आएंगे और इन लोगों का जवाब हम लोग अपनी छाती और लाठी से देंगे।
छाती और लाठी से देंगे।
हम्म।
अच्छा, आपके नज़र में आप एक युवा हैं, आपको क्या लगता है वाकई बिहार में आठ दस जो चेहरे हैं जो खुद को मुख्यमंत्री के दावेदार समझते हैं और कुछ ऐसे चेहरे हैं जिनको जनता भी मुख्यमंत्री के दावेदार समझती है, आपको क्या लगता है उन सभी में सबसे बेस्ट अभी कौन, अगर आपसे पूछा जाए तो कौन माना जाए?
मैं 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 आपसे पूछना चाहता हूं, बिहार का मुख्यमंत्री मैं ठीक नहीं लगूंगा क्या?
आप। हम्म। हम्म।
ये जो आपके युवा देखते हैं, ये
फिर आपसे भी तो सवाल करेगा कि आपने बिहार के लिए क्या किया है।
हम लोग तो बिहार में जन्मे, बिहार की मिट्टी में जन्मे, बिहार के सरकारी स्कूल में पढ़े, तो बिहार में नहीं, ये गलत बात।
बिहार में तो सभी जन्मे हैं। हम्म।
चिराग पासवान बिहार में जन्मे है क्या?
कहाँ जन्मे हैं?
सोना का गुल्ली लेकर पैदा हुए दिल्ली के महल में।
हाँ।
Prashant Kishore बिहार में जन्मे हैं क्या?
तो कह रहे हैं हम बिहार।
बिहार में नहीं जन्मे वो, वो तो पंजाब में जन्मे हैं।
हाँ। अच्छा।
उसके बाद दूसरा नाम बताइए, प्रिंस राज।
हम्म।
प्रिंस राज यहाँ जन्मे ही नहीं, दिल्ली में जन्मे।
हम्म।
फिर इसके बाद में देखिए, ये जो आपके nitish kumar जी हैं, मुख्यमंत्री बन गए, वो यहाँ जन्मे, यहाँ पढ़े, अच्छा है, पंद्रह साल काम किया, लेकिन अब उनको हम लोग समझते हैं कि उनको बदल जाना चाहिए।
पूरा हाँ।
अब उन
tejashwi yadav है ना यहाँ जन्मे, वो तो बता भी रहे थे हमारे इंटरव्यू में, उन्होंने बताया भी कि दो क्वार्टर, दो छोटे से क्वार्टर में उनकी जन्म हुई थी, एक दाई ने करवाया था।
वो भी, भी मैं तो पिछली बार भी आपको बोला, मैं मैं पिछ देखिए सुनिए, मैं tejashwi yadav जी को उप मुख्यमंत्री बने हैं, एक बार मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, हम लोग पिछली बार भी बोले थे एक बार उनको मौका मिलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
देखने में क्या बुराई है कि क्या करते हैं क्या नहीं करते, लेकिन मैं जो मानता हूं कि एक जो सामाजिक न्याय की बात हुई वो लालू यादव जैसे लीडर्स से हुई।
हम्म।
लालू यादव को कितना क्रिटिसाइज किया जाता है, आप सोचिए, जो एक ग्वाला का बेटा, वो लाट गाय भैंस चराने वाले का बेटा अगर बिहार में मुख्यमंत्री बनता है तो इसमें क्या गलत है? उसको बार बार ये जो लोग चारा चोर चारा चोर कहते हैं, ये कितना गलत है। मैं तो ये मानता हूं कि पूरे देश में अगर बिहार को किसी लीडर के वजह से जाना जाता है तो वो लालू यादव जी की वजह से जाना जाता है। तो हम लोग जो अच्छा काम करेगा उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो डेफिनेट है कि लालू जी का भी एक अच्छा।
लेकिन भाजपा वाले तो कहते हैं कि उनकी वजह से बिहार बदनाम हुआ।
अरे भाजपा वालों का तो क्या ही कहना, उनका छोड़िए ना, वो ना नौ में है ना छः में है।
अच्छा।
<laughs> nitish kumar जी आज साथ छोड़ दे तो खाता खुलना मुश्किल हो जाएगा।
अच्छा।
तो वो सब छोड़िए, ये सब अपना ये सब खेल खेल रहे हैं बिहार को लूटने का, चाहे वो कोई भी हो, चिराग पासवान जी हो, janswaraj वाला भी सोच रहा है कि पाँच सात सीट मिल जाए तो बिहार में लूटें, और ये जो पाँच सात सौ करोड़ रुपया खर्चा किए हैं वो सब वसूले पाँच सात हजार करोड़, और फिर मुख्यमंत्री का तो
वसूल। उनको पैसे की क्या कमी, इतना सारा पैसा है, कहते हैं विदेशों से फंडिंग होती है, हमने कई सारे राज्य में मुख्यमंत्री बनाए, वहां से हमको पैसे मिले हैं।
ये क्या, ये क्या, ये क्या वो है क्या महात्मा है क्या जो इनको फंडिंग होती है? स्पष्ट बोलें, इसको हम लोग दलाली कहते हैं।
अच्छा, राजनीतिक सलाहकार थे वो, पैसा मिलता था बदले में उनको।
ये जो भी ये राजनीतिक राजनीतिक दलाल बोलिए, नॉट सलाहकार।
हम्म हम्म
लीडर को सलाहकार की जरूरत नहीं होती है, राजनीतिक दलालों को जरूरत होती है कि इधर का सीट उधर, उधर का सीट उधर करके वो काम करें।
अच्छा,
स्पष्ट बात है, हमारे बिहार के अंदर में आज जो युवा है अब उसकी सरकार होनी चाहिए। और हमारी लड़ाई सौ में से नब्बे की है, जिसमें दलित है, जिसमें बैकवर्ड है, जिसमें सब जात के लोग हैं, उन सब की जरूरत है। आज जो ये बड़े बड़े घरानों के लोग हैं जिनका महलों में जन्म हुआ, उन सबको नकारें और गांव से किसानों के बच्चे, पढ़े लिखे युवा, वो लोग एकत्रित हों। हम लोग कोशिश करेंगे कि हर जिले में जाएं, ऐसे युवाओं को, नौजवान क्रांतिकारियों को इकट्ठा करें और आने वाले दिनों में बिहार की विधानसभा में ये पढ़े लिखे युवा हों।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए हमारे साथ Rajan Singh थे, साफ शब्दों में कह रहे हैं कि हम 90% की बात करने वालों में से हैं और जो 90% के बारे में सोचेगा हम उसके साथ हैं। साफ शब्दों में बिहार की राजनीति में किसे ये मुख्यमंत्री के तौर पे देखना चाहते हैं, तो इन्होंने कहा पिछली बार भी हमने कहा था कि tejashwi yadav को एक मौका मिलना चाहिए। बाकी जो लोग हैं, जो नए नए चेहरे उभर कर आए हैं, सभी बिहार को लूटने की प्लानिंग कर रहे हैं और सभी जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ झूठे खोखले वादे कर रहे हैं और बिहार की जनता को जनता को बरगलाने का काम कर रहे हैं। बिहार की जनता उन पर भरोसा नहीं करेगी क्योंकि बिहार की जनता अब समझदार हो चुकी है। बाकी इन तमाम मुद्दों पर, इनकी बातों पर आप क्या प्रतिक्रिया रखते हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। Live Long News देख रहे थे आप, मेरा नाम khushburoy है। बहुत बहुत धन्यवाद।